भूगोल भाग दो, अध्याय दो प्रवास प्रकार, कारण और परिणाम. प्रवास, जनसंख्या के किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर बसने को प्रवास कहते हैं. भारत की जनगन्ना में प्रवास की गन्ना दो आधारों पर की जाती है. एक जन्म का स्थान, दो निवास का स्थान, प्रवास के दो मुख्य प्रकार, आंतरिक प्रवास देश के भीतक, अंतर राष्ट्रिय प्रवास देश के बाहर और अन्य देशों से देश के अंदर आत्रिक प्रवास, जब एक राष्ट्र के लोग उसी राष्ट्र के अंदर किसी स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाते हैं तो उसे आत्रिक प्रवास कहा जाता है उदाहरन के लिए उत्तर प्रदेश के लोगों का मध्य प्रदेश आकार वसना आंतरिक प्रवास के अंतरगत चार धाराओं एक ग्रामीन से ग्रामीन दो ग्रामीन से नगरिय तीन नगरिय से नगरिय चार नगरिय से ग्रामीन अंतरराष्ट्रिय प्रवास जब कोई व्यक्ति या समूही एक देश की सीमा को पार कर दूसरी देश की सीमा में प्रवेश करता है, तो उसे अंतरराष्ट्रिय प्रवास कहते हैं. वर्तमान समय में अंतरराष्ट्रिय प्रवास दो देशों के नियमों के अधीन ही संभव है. प्रवास के कारक, प्रतिकर् वे कारण जो लोगों को निवास्थान अथ्वा उद्गम को छुडवाने का कारण बनते हैं, प्रतिकर्ष कारण पुष्फैक्टर होते हैं। जैसे भारत में लोग ग्रामीन से नगरियक शेत्रों में मुख्यता गरीबी, बेरोजगारी, क्रिशी भूमी पर जनसंख्या के भरन पोशन का अधिक दबाव, अस्थन रचनात्मक सुविधाय जैसे शिक्षा, स्वास्थिर, बिजली, परिवाहन, मनोरंजन, इत्यादी के अभाव के कारण प्रवास करते हैं. इनके अलावा परियावर निये कारक जैसे प्राकृतिक आपदाओं, बार, सूखा, चक्रावाद, भूकंप इत्यादी, तथा राजनेतिक, अस्थिर्ता, अशान्ती स्थानिय संधर्ष भी प्रतिकूल परिस्तितिया उत्पन करते हैं अपकर्ष कारक, ये गंतव्य स्थान के विकारक हैं जो लोगों को अपनी और आकर्शित करते हैं, लोग ग्रामों से नगरों की और आकर्शिक होते हैं गावों को छोड़कर लोग दिल्ली, मुंबाई, कोलकाता जैसे महानगरों में रोजगार के बहतर अफसर, नियमित काम का मिलना, उचा वेतन, शिक्षा, स्वास्थे, परिवहन, मनुरंजन, इत्यादी की सुविधाओं के उपलब्ध होने के कारण प्रवास करते हैं प्रवास करने के पाच कारक एक आर्थिक कारक, रामीन इलाकों में ज्यादातर लोग खेती पर निर्भर करते हैं तथा सीमित फ्रिशी भूमी पर जनसंख्या का अधिक दबाव होने से सभी को रोजगार नहीं मिल पाता है रोजगार के अन्य अफसर भी उपलब्ध नहीं होते हैं नगर की सुविधाओं और आर्थिक अफसरों से आकरशित होकर लोग नगरों में आकर बस जाते हैं उदगम स्थल पर बेरोजगारी भूखमरी गरीबी इत्यादी प्रतिकर्श कारक लोगों को अपना स्थान छोड़ने पर मजबूर कर देते हैं दो और सिम्रचनात्मक कारक ग्रामीन इलाकों में शिक्षा मुख्य रूप से उच्च शिक्षा का अभाव रहता है शिक्षा, स्वास्थिर सेवाओं, परिवाहन, मनुरंजन, उच्च जीवन स्तर हेतु आवश्यक सुक सुविधाओं की कमी लोगों को प्रवास करने हेतु मजबूर करती है तीन्त सामाजिक, सास्पृतिक कारक सामाजिक परंप्राओं के चलते प्रत्येक लड़की को विवाह के पश्चात अपने ससुराल में जाकर रहना होता है जिसके कारण स्त्री जनसंख्या को प्रवास करना पड़ता है चार, राजनेतिक कारक, युद्ध, अशान्ती, स्थानिय संधर्ष, राजनेतिक अस्थिर्ता जातिय या धार्मिक दन्गों के चलते सुरक्षा की कमी के कारण लोग अपने घरों को छोड़कर अन्य सुरक्षित स्थानों की और प्रवास करते हैं उदाहरन के लिए आंतकवाद के कारण कश्मीर घाटी से कश्मीरी पंडितों का मजबूरन देश के अन्य भागों में प्रवास कर जाना पाच प्राकृतिक परियावरन इकारक प्राकृतिक आपदाओं जैसे बार, भूकम, सुनामी, चक्रवाद, सुखा एत्यादी के घटित होने के कारण प्रभाविक क्शेत्रों से लोग अन्य सुरक्षित स्थानों की और प्रवास कर जाते हैं प्रवास के परिनाम आर्थिक परिनाम सकारात्मक परिनाम उद्भाव क्शेत्र प्रवासियों द्वारा भेजी गई राशी से लाब प्राप्त करता अंतरराश्ट्रिय प्रवासियों द्वारा भेजी गई हुंडिया विदेशी विनिमय के प्रमुक स्रोत में से एक हैं पंजाब, केरल, तमिल नाडु अपने अंतरराष्ट्रिय प्रवासियों से महत्वपून राशी प्राप्त करते हैं। यह रकम उद्गम क्षेत्र की आर्थिक वृद्धी में महत्वपून भूमिका निभाती है। प्रवासियों द्वारा भेजी गई राशी का उप्योग भोजन, रिनों की अदाइगी, उपचार, विवाह बच्चों की शिक्षा, क्रिशी में निवेश इत्यादी के लिए किया जाता है। बिहार, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश इत्यादी के हजारों निर्धन गावों की अर्थव्यवस्था के लिए ये रकम जीवनदायक रक्त का काम करती है। हरित क्रांती की सफलता के पीछे प्रवासी श्रमशक्ती की बहुत बड़ी भूमिका रही। जनानकी की ये परिणाम, सकारात्मक परिणाम, प्रवास से देश के अंदर जनसंख्या का पुनरवित्रन होता है। नगरों के विकास में गावों से नगरियक शेत्रों की और प्रवास का बहुत बड़ा योगदान है। नगरों में दक्ष, कुशल, अकुशल श्रमिकों का आगमन होता है। जनसंख्या में अर्जक जनसंख्या के अनुपात में विद्धी होती है। नकारात्मक परिनाम, ग्रामी इंक्षेत्रों से कुशल और योग्य युवा वर्क के प्रवास से ग्रामी इंक्षेत्रों के जनानकी की असंधटन पर प्रतिकूल प्रभाव पढ़ता है। ब्राहिय प्रवास से उतरांचल प्राजस्थान, मध्य प्रदेश वपूर्वी महराष्ट्रा में आयूव लिंग सन्रचना में गंबीर असंतुलन उत्पन हो गया है। ऐसे ही असंतुलन गंतव्य राजियों में भी उत्पन हो गये हैं। सामाजिक परिनाम, सकारातमक परिनाम, प्रवासी सामाजिक परिवर्तन के अभिकर्ताओं के रूप में कार्य करते हैं। नवीन प्रोध्योगिकियों, परिवार नियोजिन, बलिका शिक्षा इत्यादी से संबंधित नए विचारों का नगरों से गावों में प्रचार्थ प्रसार होता है। विभिन संस्कृतियों का मिश्रण होता है। प्रवास के द्वारा विभिन्द संस्कृतियों के लोगों का मिलजोल बढ़ता है। लोगों की मानसिक्ता व्यापक होती है, विचारों में खुलापन आता है। नकारात्मक परिनाम दुनामी के कारण लोग अकेलापन महसूस करते हैं। प्रवासी समाज से कटकर अकेले पर जाते हैं। प्रवासियों में निराशा और हताशा की भावना आ जाती हैं जिससे लोग अपराध और नशीली दवाओं के सेवन जैसी असामाजिक गतिविधियो के चुगनल में फंस जाते हैं। शार परियावरन ये परिनाम गावों से नगरों की और प्रवास के कारण नगरों में भीर भार बढ़ जाती है। भौतिक और सामाजिक धाचे सुविधाओं पर भारी दबाव पढ़ता है तथा बढ़ती जनसंख्या के सामने ये कम लगती है। नगरिय बस्तियों की अनियोजित वर अनियंत्रित वृद्धी होने से जगह दो मलिन बस्तियां बस जाती है। उदाहरन के लिए मुंबई की धारावी बस्ति प्राकृतिक संसाधनों का अत्यादिक शोशन होने लगता है जिसके कारण भूप जलस्तर में गिर मन हो जाता है जिससे नगर उश्मा टापो कीट आइलेंट बन जाते हैं। पाच अन्य परिनाम स्तियों पर प्रभाव। पुरुशों के प्रवास के कारण पतनिया अकेली पीछे चुरूट जाती हैं जिससे उन पर अतिरिक्ट शारीरिक और मानसिक दबाव पढ़ता है। परन्तु उनके शोशन के अफसर भी बढ़ जाती है।